एक चंगल में साध नामक मुनी रहते थे। उन्होंने तब करके बहुत सी विद्या हासिल की। एक दिन ध्यान लगाने के पार जब उनकी आखे खुली तो उनके हाथ में आसमान से एक गिलहरी आगिरी। वह गिलहरी खून से लगपत थी क्योंकि वो चील के पंजो से छूट प्राप्ति की चाह रख रही है। लेकिन उसके भाग्य में संतान है ही नहीं। अब यह बात बताकर उसे दुखी करने की जगह कुछ साल इस गिलहरी को ही बेटी बनाकर उसे सौंप देता हूँ। इतना सोचती ही मुनी ने एक मंतर पढ़कर गिलहरी को एक छोटी सी बच् बच्ची बनाने के बाद गोध में उठाकर अपनी पत्नी के पास लेकर आए। उन्होंने कहा लो अब इसे अपनी बेटी मानकर ही पालना। सोच लो भगवान ने तुम्हारी सुन ली है। मुनी की पत्नी छोटी बच्ची देखकर खुश हो गई। अब की लहरी से में बड़े लाड प्यार से पलने लगी। मुनी की पत्नी ने कुछ दिनों के बाद बच्ची का नाम वेदानता रखा। मुनी और मुनी की पत्नी दोनों ने बड़े प्यार से वेदानता को पाला। मुनी को बहुत खुशी थी कि उसकी पत्नी को अपने ममता लुटाने के लिए एक बेटी मिल गई, खुछ समय के बाद उसकी परवरिश में मुनी भूल ही गई कि वो एक किलहरी है, वेदानता को मुनी ने अच्छी पढ़ाई लिखाई करवाई, देखते ही देखते वेदानता 16 साल की हो गई, अब मुनी की पत्नी को अपनी सुन्दर बेटी की मत करो, मैं इसके लिए योग्यवर ढूंड लोंगा, मुनी को लगा कि मेरी बेटी बहुत सुन्दर है और उसकी शिक्षा दीक्षा भी अच्छी हुई है, इसलिए उन्होंने अपनी सिध्धी से सूर्य देव को पुकारा, सूर्य देव ने मुनी को प्रणाम करके बुलान की वज़े पूछी, खब मुनी ने कहा, मेरी बेटी विवा की योग्य हो गई है, मैं चाहता हूँ कि आप इसके पती बने, सूर्य देव ने कहा, आप एक बार अपनी पुत्री से पूछी जिए, अगर उसे मन्जूर है, तो मेरी तरफ से भी हाँ है, खब वेदानता बोली पिता जी, यह बहुत गर्म है, मैं इनके पास नहीं जा पाऊंगी और ना ही इन्हें देख पाऊंगी। मुनी ने वेदानता से कहा, कोई बात नहीं हम दूसरा वर देख लेंगे। खभी सूर्य देव ने कहा, हे मुनिवर, मुझसे श्रेश्ट बादल है, आप उनसे बात कीजिए। वह मेरे प्रकाश को भी ढग देते हैं। मुनी ने अब बादल को याद किया। बादल गर्जते हुए मुनी के पास पहुचे और उन्हें नमस्कार किया। इस बार मुनी ने सीधे वेदानता से पोचा, क्या तुम्हें यह वर पसंद है। वेदानता ने इधर से उधर ले जाने की ताकत है। अब मुनी ने पवन देव का स्मरण किया। पवन देव के आते ही मुनी ने अपनी बेटी से पूचा, क्या आपको यह वर पसंद है। वेदानता बोली, पिता जी, यह तो एक जगे ठहरते ही नहीं है। इनके साथ मैं घर कैसे बसा प आउंगी। इस पार मुनी ने पवन देव से पूचा, मुझे अपने पुत्री के लिए वर की तलाश है। आप बताईए कि आपसे श्रेष्ट कौन है। पवन देव ने जवाब दिया, मुनी वर, आप परवत को बुला सकते हैं। वह मेरा रास्ता रोग देते हैं। वह मुनी ने परवत को पुकारा। परवत को देखते ही वेदानता बोली, यह तो पत्थर हैं। इनका दिल भी पत्थर का ही होगा। इनसे विवाह कैसे हो पाएगा पिताजी। मुनी ने हाथ चोड़कर परवत देव से पूचा, आपसे श्रेष्ट कौन है। परवत राज न मुनी जैसे ही चूहे को देखा, वह खुशी के मारे उचल पड़ी। उसने कहा, पिता जी, यही मेरा वर बनना चाहिए। मुझे यह पसंद है, इनकी पूँच, कान सब कुछ कितना प्यारा है। मुनी ने सोचा, अहो। मैंने एक गिलहरी को मंतर विद्या से इंसान तो ब इंसान चाहे बाहर से कितना भी बदल जाए, लेकिन उसका दिल वैसा ही रहता है।